नमस्कार, मेरा नाम है chef Harpal सिंह सोखी और मैं बनाने सिखा रहा हूँ आपको Bhature. तो भटूरों के लिए सबसे पहले किन किन चीज़ों की आवश्यकता है नोट कर लेते हैं। यहाँ पे मेरे पास है मैदा, ढाई कप मैदा, एक कप दही, आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चुटकी बेकिंग सोडा, दो छोटे चम्मच शक्कर, एक छोटा चम्मच नमक। तो सबसे पहले मैदा, बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा साथ में छान लेते हैं और इसमें डाल दिया बेकिंग सोडा और चुटकी भर बेकिंग पाउडर, इसमें डाल दिया ये बेकिंग पाउडर और चुटकी भर बेकिंग सोडा और इन सभी चीज़ों को ये अच्छी तरह से छान लेते हैं। छानने से क्या होता है कि जो बेकिंग पाउडर, मैदा सब बढ़िया तरीके से मिल जाते हैं। अब इसमें डालेंगे ये दही, नमक और शक्कर। सब चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिला के यहाँ पे एक डो बनाना है हमें। दही और बाकी चीज़ें मिलाने के बाद पहले अच्छी तरह से मैदे में मिला लें कि इसमें डालेंगे पानी, बिल्कुल ध्यान से डालना है पानी। भाई ये जो डो है इसे अच्छी तरह से मलना होता है ताकि बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। ये इस तरह से गूंदेंगे तो क्या होगा, जो मतलब मैदे में ग्लूटेन है वो बढ़िया तरीके से एक्टिवेट हो जाएगा और डो जो है बढ़िया सॉफ्ट हो जाएगी। इसलिए गूंदना बहुत ज़रूरी है। तो अच्छी तरह से मलें इसे और मलने के बाद थोड़ा सा तेल ले लेंगे और डो पे लगा लेंगे और इसे एक गीले कपड़े से इस तरह से ढक लेंगे। भाई ढकना लगभग आधे घंटे तक है ताकि जो बेकिंग सोडा और पाउडर डाला है वो अपना काम करें और डो को सॉफ्ट बनाएं। तो यहाँ पे इसे मैं रख देता हूँ। मैंने यहाँ पे पहले से ही पेड़े बना रखे हैं, मतलब वो जो डो है आधा घंटा हमने रखा था और जब सॉफ्ट हो गई थी तो उसके हमने पेड़े बना दिए थे। देखिए कितने बढ़िया पेड़े बन गए। और पेड़े बनाने के बाद भी थोड़ी देर तक रेस्ट करेंगे ताकि आप आसानी से उसे स्लैप कर सकें। तो यहाँ Bhature बनाने के लिए ये जो थोड़ा सा तेल ले लिया आपने, ऊपर से लगाया। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी पेड़े बनाएं तो जब फोल्ड करें तो पीछे इस तरह होल ना हो। तो पेड़े जो हैं बिल्कुल इस तरह से कस के बनाएं और गोल बनाएं और पीछे बिल्कुल फोल्ड नहीं होना चाहिए, वरना Bhature जो है वो फूलेंगे नहीं। ये इस तरह से प्रेस कर लें सभी तरफ से। यदि आप बेलना चाहें तो बेल भी सकते हैं और इस तरह से अगर प्रैक्टिस है तो ये भी कर सकते हैं। और ये जो भटूरा है इस तरह से धीरे से छोड़ देना आपने। गर्मा गर्म तेल प्रेस करें और ऊपर से तेल डालते रहें। जब भटूरा फूल जाए बढ़िया तरीके से तो उसे पलट लें और ये बिल्कुल देखिए इस तरह से तैयार। और तेल डालते रहें ऊपर से ताकि बढ़िया क्रिस्प भटूरा नज़र आए। ये देखिए ये भटूरा जो है बढ़िया क्रिस्प। इसी तरह से गर्मा गर्म बाकी Bhature बनाएं और छोलों के साथ सर्व करें या चनों के साथ सर्व करें। भाई बनाएं इसी तरह से।